आर्य समाज कुबेर नगर के इस सत्संग भवन में उपस्थित आर्य समाज के संरक्षकगण, माननीय प्रधान जी, मंत्री जी, कोषाध्यक्ष, अधिकारीगण, सभासदगण, सदस्यगण, बाहर से आए हुए अतिथिगण, आदरणीय भद्रपुरुषों, मातृशक्ति। अभी आदरणीय माता जी के द्वारा भजन की प्रस्तुति की जा रही थी। ईश्वर की दया कृपा से आपकी वाणी के अंदर सरस्वती का वास नजर आता है, इसलिए भजन की प्रस्तुति में भी सुन करके भी आनंद की अनुभूति होती है। ऐसे ही हम लोग यज्ञ करते हैं और यज्ञ में जो स्वाहा शब्द है वो भी आनंद की अनुभूति का ही संकेत है। सुहा, सु माने अच्छा, आहा, आनंद का वातावरण, जिस कार्य को करने से आनंद, उत्साह, उमंग, प्रसन्नता का अनुभव होता हो, सुहा, जब आहुति हम देते हैं। ऐसे ऐसे बहुत से यज्ञ हमारी आदि परंपरा में, सनातन परंपरा में होते आए हैं। ब्रह्मा से लेकर के जैमिनि पर्यंत, आगे ऋषि दयानंद तक इस परंपरा में अब आर्य समाज इन यज्ञों का आयोजन होता है, होता आ रहा है। सनातन से ये परंपरा है, चाहे वो राजा राम का समय हो, चाहे महाभारत में युधिष्ठिर महाराज का समय हो, श्री योगी राज कृष्ण का समय हो, इन परंपराओं में यज्ञों के आयोजन होते आ रहे हैं। क्योंकि यज्ञ करने का अभिप्राय देवताओं की पूजा करना है, देव पूजा है। देवताओं की पूजा करने का इसके अलावा दूसरा कोई और विधान है ही नहीं, कोई रास्ता नहीं है। नाटक कोई करे, दिखावा कोई करे देवताओं की पूजा करने का, वो करे, परमात्मा सब देखता है नाटकों को, लेकिन देवताओं की पूजा केवल केवल यज्ञ के द्वारा होती है। और महाराजा जनक के बड़े-बड़े आयोजन वो करते थे, यज्ञों को करते थे, विशाल यज्ञ रचाया करते थे, विद्वानों को बुलाया करते थे, विद्वानों की सभा बुलाते, यज्ञ कराते, शंका समाधान होते।
शंकाएँ होती लोगों को, तब उनके समाधान भी विद्वान लोग, ऋषि लोग किया करते थे। ऐसे ही एक विशाल यज्ञ राजा जनक ने रचाने का मन बनाया, उसकी तैयारी भी की। तैयारी कर करके निमंत्रण पत्र आदि सब तैयार, उनका वितरण कराना भी शुरू कर दिया। वितरण के बाद में वो समय भी आ गया जिस दिन वो विशाल यज्ञ होना था। ब्रह्मचारी लोग, संन्यासी लोग, ऋषि लोग राजा जनक के राज्य की ओर बढ़ते जा रहे थे, जंगलों से, कुटियाओं से, तपोस्थलियों से। जब वो राजा जनक के राज्य की ओर जा रहे थे, रास्ते में एक संन्यासी की कुटिया पड़ती थी। उस संन्यासी ने इन सबको आते जाते देखा, पूछा, कहाँ जा रहे हो? ब्रह्मचारियों ने, सन्यासियों ने कहा, महाराज आपको नहीं मालूम है? बोले, ना, मुझे तो मालूम नहीं है, क्या हुआ? बोले, अरे महाराज, राजा जनक ने बड़ा विशाल महायज्ञ रचाया है और जितने विद्वान हैं, संन्यासी हैं, ऋषि मुनि हैं, सबको आमंत्रित किया है, सबको निमंत्रण पत्र भेजा है, आपके पास नहीं आया निमंत्रण पत्र? ये संन्यासी बोला, मेरे पास तो आया नहीं। बोले, क्या मालिक कैसे हो गया, आप छूट कैसे गए? आप तो प्रसिद्ध हैं नाम से भी और काम से भी, आप छूट कैसे गए? और वो ये बात कर करके आगे बढ़ जाते। इस व्यक्ति ने जिसके पास में निमंत्रण नहीं आया था, इसने विचार किया, हो सकता है भूल गए हों, जाने अनजाने में निमंत्रण नहीं आया, लेकिन यज्ञ तो यज्ञ होता है, यज्ञ में तो कोई भी चला जाए, ना बुलाए कोई तो भी चला जाए। यज्ञ कराने वाले को भी बिन बुलाए जाने वाले का अतिथि सत्कार करना चाहिए। ये यज्ञ ही एक ऐसा है। और कोई आप दावत करें, विवाह करें, अपना पारिवारिक कोई आयोजन करें, उसमें बिलाए बुलाए नहीं जाना चाहिए। केवल एक ये यज्ञ ही कर्म ऐसा है, क्योंकि इसके माध्यम से देवताओं की पूजा होती है, और वो देवता किसी एक व्यक्ति के नहीं है, एक समाज के नहीं है, पूरे संसार के देवता जिन्हें बनाने वाला परमात्मा है। उन देवताओं की पूजा का माध्यम यज्ञ, इसलिए इस यज्ञ में बिना निमंत्रण के भी चले जाना चाहिए। और जो ये यज्ञ रचाए उसका ये कर्तव्य बनता है, धर्म बनता है कि वो आने वाले अतिथि को जो उसने बुलाए हैं, उनका भी, जो बिन बुलाए यज्ञ में आए हैं, उन्हें भी आतिथ्य। कौन सा आतिथ्य? जिस पांच यज्ञों की चर्चा वैदिक परंपरा में है, अतिथि यज्ञ, उसी परंपरा का अनुसरण करते हुए अतिथि यज्ञ करें। आने वाले जिसकी कोई तिथि आपने निमंत्रण भी नहीं दिया, सूचना भी नहीं दी, आ गए आपके यहां, आदरणीय कल्याणी बहन जी, भ्राता घनश्याम जी भी हमारे बीच में पधारे हैं। तो वो आ गए तो अतिथि सत्कार हमें करना चाहिए। जब इस संन्यासी ने मन किया, बोले चलो यज्ञ में चलते हैं, सब जा रहे हैं तो हम भी चलें। ये संन्यासी भी जनक के राज्य की ओर चल दिए। जैसे ही राज्य में लगभग पहुंचे, दूर से दिखाई दिया, बड़े तंबू लगे हुए हैं, कन्नाते लगी हुई हैं, विद्वानों की मंडलियां बैठी हुई हैं, संन्यासी बैठे हुए हैं, गुरुकुल के ब्रह्मचारी बैठे हुए हैं। ये जैसे जैसे यज्ञ स्थल को बढ़े, बढ़ते हुए कुछ गुरुकुल के ब्रह्मचारियों ने, कुछ लोगों ने इन्हें देख करके हंसना शुरू कर दिया। ये बढ़े हैं तो कुछ हंसे, इन्हें देख करके, ये इन्हें देख करके जब वो लोग हंसे, वो इसलिए हंसे कि इनके चलने का जो तरीका था उसमें कुछ फर्क था। इस व्यक्ति का नाम, इस ऋषि सन्यासी का नाम था अष्टावक्र, जिसने अष्टावक्र गीता भी लिखी है। उच्च कोटि के विद्वान थे। आठ जगह से इनका शरीर लगभग मूड़ा तोड़ा इतिहासकार लिखता। तो चलते थे तो ऐसे चलते थे तो कुछ कम आयु के कुछ इस तरह का इनको देख करके हंसे। तब के मन में आया, बोली शरीर मेरा बनाया हुआ तो है नहीं, इसकी रचना करने वाला परमात्मा है, सबके शरीरों की रचना करने वाला परमात्मा है, शरीरों की रचना करने वाला नहीं, सारे संसार की रचना करने वाला तो परमात्मा है। सूर्य, चंद्रमा, बृहस्पति सब देवताओं को बनाने वाला वो परमात्मा है, संसार की रचना करने वाला, शरीर को बनाने वाला परमात्मा है। ये लोग शरीर को देख करके हंस रहे हैं और किसकी बनाई हुई रचना पे हंस रहे हैं? उस सारे संसार के वाले परमात्मा के ऊपर हंस रहे हैं जिसने शरीर को बनाया, उसकी कृति को देख करके हंस रहे हैं। इसका मन बड़ा खराब सा हुआ और ये सभा मंडप में जाकर के सीधा राजा जनक महाराज से मिला और पूछा, महाराज ये सभा किनकी है कि लोगों को आपने बुलाया है? राजा जनक ने कहा, महाराज सब विद्वान लोग हैं, ऋषि लोग हैं, तपस्वी लोग हैं, सब विद्वान हैं, साधक हैं। ये अष्टावक्र महाराज कहते हैं, हे राजन, ये विद्वानों की सभा नहीं है, ये ऋषियों की सभा नहीं है, ये तो चरमकारों की सभा है। बोले चरमकारों की सभा महाराज क्यों? बोले जो बाहर के चमड़े को देख करके मुस्कुरा रहे हैं, बाहर के चमड़ी को देख कर कहते हैं, चमार ही मुस्कुराता है, चरमकारी, क्योंकि उसे प्रेम चमड़ी से होता है, वो व्यापारी चमड़े का करता है, इसलिए बाहर से चमड़ी को देख करके मुस्कुरा, अंदर की योग्यता को, अंदर की विद्वत्ता को, अंतःकरण के भाव को ये लोग जानते ही नहीं है, इसलिए ये सभा विद्वानों की नहीं है, ये सभा चरमकारों की है, चमारों की सभा है।
राजा जनक ने कहा, महाराज, जाने अनजाने में कुछ से किससे भूल हो गई है, कुछ गुरुकुल के बच्चे थोड़े आयु में कम हैं, उन्हें इतना ज्ञान नहीं है, उन्हें क्षमा कीजिएगा। अष्टावक्र कहते हैं, नहीं, क्षमा की बात नहीं है। यदि आपने ये विद्वानों की सभा बुलाई है, ऋषियों की सभा बुलाई है, तो मैं तब मानूं जब मेरे तीन प्रश्नों का उत्तर देवें। घबराए राजा जनक, ऋषि लोग हैं, तपस्वी लोग हैं, क्या प्रश्न पूछ ले मैं। तब राजा जनक ने, महाराज कहाँ इतनी योग्यता हम लोगों में है आपके प्रश्नों का उत्तर देने की? बोले, नहीं राजन, मेरे तीन प्रश्नों के उत्तर ये देवें। बोले, महाराज कौन से प्रश्न आपके हैं? तब अष्टावक्र महाराज कहते हैं, हे राजन, यदि ये विद्वानों की सभा है और यज्ञ करने के लिए आए हैं, यज्ञ में आहुति देने के लिए आए हैं, तो मुझे बतावें कि इस यज्ञ की आत्मा क्या है। बोले, महाराज दूसरा। तब ये अष्टावक्र महाराज कहते हैं, मेरा दूसरा प्रश्न यह है कि इस यज्ञ के प्राण क्या हैं। बोले, महाराज तीसरा। तब अष्टावक्र महाराज कहते हैं, ये विद्वानों की सभा यदि है तो मुझे बतावें इस यज्ञ का सार क्या है। राजा जनक धर्म संकट में पड़ गए, कैसे बताएं, क्या बताएं। विद्वान भी थे, लेकिन इतनी हल्की बात नहीं थी ये। आत्मा की चर्चा करना, प्राण की चर्चा करना। राजा जनक ने विनय की, प्रार्थना की, अरे महाराज, ऐसे प्रश्नों के उत्तर हमारी सामर्थ्य कहाँ है। जब कोई व्यक्ति इस तरह की ऊंची बात कहे, चाहे तो हम उत्तर देवें, नहीं तो उसका बचने का सबसे आसान सा तरीका है, अरे हम तो बहुत छोटे हैं, हमारी सामर्थ्य इतनी कहाँ है, हमारी इतनी योग्यता कहाँ है, आप जैसे महान व्यक्ति की बात। कई बार समाज के अंदर आदरणीय भद्रपुरुषों बहुत से अहंकारी लोग भी होते हैं, वो अपनी बात ही बड़ी रखते हैं, जो हमने कहा बस वो मानी जाए, अहंकार होता है। ऐसे अहंकारी व्यक्तियों से बचने का एक ही रास्ता, हाथ जोड़ करके विनय करके, अरे महाराज आप जैसा कोई संसार में नहीं है, आप तो आप ही हैं, निकल जाओ। आप कहेंगे क्यों निकल जावें? रामायण का वो दृश्य आप देखेगा, जब हनुमान लंका के लिए उड़ान उन्होंने भरी, समुद्र जब उन्होंने लांगा, तो समुद्र में एक राक्षसी प्रकट होती है और कहती है कि जब तक मैं तुम्हें अपने मुख में नहीं लूंगी तब तक मैं तुम्हें आगे नहीं जाने दूंगी। उस राक्षसी ने अपना शरीर बढ़ाया अहंकार में, इधर हनुमान जी ने भी अपना शरीर बढ़ाया। तब हनुमान जी ने क्या किया, उस राक्षसनी का जब शरीर बढ़ा तो हनुमान जी ने अपने आप को बिल्कुल छोटा कर करके और उसके मुख से घूम करके बाहर निकल करके निकल गए।
जब सामने कोई अहंकारी होवे, अभिमानी व्यक्ति होवे, अपनी बात पर अड़ जाए, बोले नहीं जो हम कह रहे हैं वही ठीक है, ऐसे व्यक्तियों के सामने से बचने का सीधा तरीका है आप बिल्कुल छोटे होकर के निकल जाएं। कई लोग हम लोगों को भी मिलते हैं। हरदोई के अंदर एक बार हम गए, हमने कहा महाराज मिश्रा जी, टंडन जी, वहां काफी इस तरह के नाम हैं, महाराज ये जो आहुति देने की चम्मच है इसे तो सही पकड़ लीजिएगा, कलम की तरह पकड़िएगा। बोले आप लोग आचार्य हमें बता रहे हैं ये बात। बोले चूंकि आपने ठीक नहीं पकड़ी हुई है इसलिए आप ही को बताएंगे और किसे बताएंगे। चालीस पचास वर्ष हो गए हमें यज्ञ करते हुए, हम इतने वर्षों से यज्ञ कर रहे हैं। अभिमान, अहंकार इस बात का कि हम इतने वर्षों से यज्ञ कर रहे हैं इसलिए हमें कोई छुए भी ना, हमें कोई छेड़े भी ना। मैंने कहा ठीक है महाराज, आप ही ठीक हैं, <laughs> कोई बात नहीं है। तो कुछ लोग अहंकारी होते हैं। आर्य भिक्षुक जी यहां भी बहुत आए हैं अहमदाबाद में, हमारे वानप्रस्थ के वो प्रधान रहे हैं, उनका जीवन हमने देखा है, बड़े सरल स्वभाव के तपस्वी व्यक्ति थे। तो वो भी ये संकेत किया करते थे, अहंकारी व्यक्ति से बचना चाहिए। ठीक है बाबा, तुम ही ठीक हो। इसलिए अष्टावक्र महाराज कहते हैं मेरे प्रश्नों का उत्तर देवें। तब राजा जनक ने विनय की, प्रार्थना की, पैरों को हाथ लगाया, ऋषिवर आपके इन प्रश्नों के उत्तर देने की सामर्थ्य हम में नहीं है, हमारी इतनी योग्यता नहीं है, आप तपस्वी हैं, योगी हैं, ऋषि परंपरा को सुशोभित कर रहे हैं, आप ही इन प्रश्नों का उत्तर दे करके हमें कृतार्थ कीजिएगा, हमें नहीं मालूम है। ये सम्मान देना विद्वान को। तब अष्टावक्र महाराज कहते, सुनो राजन, यज्ञ की जो आत्मा है वो स्वाहा है। बोले महाराज स्वाहा कैसे है? बोले जैसे ये शरीर चलता फिरता है, बिना आत्मा के इस शरीर की सामर्थ्य नहीं है कि आंखें काम करें, कान काम करें, हाथ काम करें। इस शरीर को चलाने वाला जैसे आत्मा है ये शरीर चलता है। आत्मा के बिना ये शरीर गति नहीं कर सकता, कोई कार्य नहीं कर सकता। ये मन जिसकी गति इतनी तीव्र है, ये मन भी जड़ है, ये मन जड़ भी आत्मा की ताकत का, उसकी पावर का सहारा लेकर के ही काम करता है। ऐसे ही यज्ञ की जो आत्मा है वो स्वाहा है। बोले स्वाहा कैसे है यज्ञ की आत्मा? बोले यदि हम स्वाहा ना बोले तो यज्ञ आगे गति करेगा नहीं।
हम मंत्र पाठ करते हैं, मंत्र बोलते हैं, मंत्र बोल करके बाद में बोलते हैं स्वाहा। जब स्वाहा बोलते हैं तभी अगला मंत्र खुलता है। यदि स्वाहा ना बोला जाए, आहुति ना दी जावे और स्वाहा ना कहा जाए, अगला मंत्र बोलने का रास्ता ही नहीं मिलेगा। इसलिए अष्टावक्र महाराज कहते हैं, यदि ये स्वाहा ना बोले तो यज भी आगे गति नहीं करेगा, यज भी आगे उन्नति की ओर नहीं बढ़ेगा, यज भी आगे पूर्णता की ओर नहीं चलेगा। इस यज की आत्मा स्वाहा है, स्वाहा बोले तो यज आगे बढ़े, यज आगे गति करे, यज का ब्रह्मा आगे बढ़े। यजमान मंत्र पाठ को लेकर के आगे बोले, बोले यजमान बोले, बोले हाँ, यजमान को ही मंत्र पाठ करना चाहिए। यज के ब्रह्मा के लिए नहीं लिखा कि वो मंत्र पाठ करे, लेकिन ब्रह्मा करता है। ऋषि दयानंद जी महाराज से पूछा, मंत्र पाठ कौन करे? बोले यजमान करे। जो यज का यजमान है वो पुस्तक लेवे, जबानी बोले, मंत्र पाठ यजमान को ही करना चाहिए। बोले यजमान ना पढ़ा लिखा हो, कम पढ़ा लिखा हो तो बोलने का प्रयास करे, लेकिन बोले यजमान ही। तब कहा यदि यजमान काला अक्षर भैंस बराबर होवे तो उसे कुछ आता ही नहीं हो। तब ऋषि दयानंद जी महाराज कहते तब यज के ब्रह्मा को ही वेद पाठ करना चाहिए। अन्यथा यदि यजमान पढ़ना जानता है, शिक्षित है, पढ़ सकता है, तो पुस्तक लेवे, प्रयास करे, शब्दों को बोलने का अभ्यास करे। ये अभ्यास बनते बनते ही उसके संस्कार बन जाएँगे। और यदि बोले ही ना, यज का ब्रह्मा ही कराते रहे, तो बस यजमान स्वाहा स्वाहा कहना ही जानता है, मंत्र पाठ वो जान ही नहीं सकता। इसलिए अष्टावक्र महाराज कहते हैं, राजन, इस यज की आत्मा ये स्वाहा है, स्वाहा ना बोले तो मंत्र पाठ आगे ना बढ़े, यज आगे गति ना करे। यज चलता ही इस स्वाहा के साथ में है, इस सत्ता से, इस आत्मा से ही यज आगे बढ़ता है। इसलिए ये यज्ञ की जो आत्मा है वो स्वाहा है। स्वाहा प्रत्येक व्यक्ति को बोलना ही चाहिए, ये उसकी आत्मा है। बोले महाराज, इस यज्ञ के प्राण, आपका दूसरा प्रश्न। तब अष्टावक्र महाराज कहते हैं, राजन, इस यज्ञ के प्राण इदन्नमम है। बोले ये इदन्नमम क्या? तब ऋषि अष्टावक्र महाराज कहते हैं, यज्ञ करने वाला व्यक्ति जब यज्ञ की आहुति देवे और इदन्नमम शब्द बोले, इदन्नमम बोलते हुए उसके हृदय के अंदर, उसके व्यवहार में, उसके आचरण में ये होवे कि ये सब कुछ जो मैं आहुति दे रहा हूं मेरा नहीं है।
कुछ लोग अहंकारी होते हैं, अरे साहब सामग्री मंगवाई है, इतनी बढ़िया मंगवाई है, मैंने पांच सौ रुपए किलो आई है, मैंने, मैं ये यज्ञ करा रहा हूं, मेरे पुरुषार्थ से हो रहा, मैं। अष्टावक्र महाराज कहते जहां ये मैं होता है वहां इदं नमम नहीं होता। इदं नमम होता वहां है जब हर बात को व्यक्ति परमात्मा से जोड़े, परमात्मा को लेकर के सामने आए। आप कहेंगे कैसे? फिर हम वही बात दोहराएंगे जब हमें प्रिय लगती हृदय पे उभर करके आ रही थी। आदरणीय महाशय पंडित त्रिलोक जी के हम गए, बहू से पूछा बेटा साधना करते हो? बोले परमात्मा जितनी कराता है। सेवा करते हो? परमात्मा जितनी सेवा लेता है। हर बात को परमात्मा को जोड़ करके कहना, न कि मैं करता हूं। आज बहुत लोग हैं जो ध्यान करते हैं, अरे आचार्य जी हम बैठ जाते हैं एक घंटे के लिए, बैठते ध्यान लग जाता है। मैं जहां मैं है वहां इदं नमम नहीं है, वहां सुख नहीं है। जहां मालिक को जोड़ा जाए, प्रभु तेरी कृपा से कर लेते हैं, तेरी कृपा से सेवा कर लेते हैं, तेरी कृपा से यज्ञ कर लेते हैं, तू कराता है तो हम कर लेते हैं। प्राण उसके अधीन है, परमात्मा के अधीन प्राण है। इन प्राणों को वो गति देता है। संसार के अंदर भी जो प्राण है, वायु प्राण, वो परमात्मा इस वायु को जिधर चाहता है उधर ले जाता है। जहां आज हम कह रहे थे सुबह अहमदाबाद में आज हवा नहीं चल रही है, मौसम में गर्माहट है, लेकिन जब हरिद्वार में बात की, बोले आचार्य जी बड़ी ठंडी हो रही है, ठंडी हवा चल रही है। परमात्मा हरिद्वार में ठंडी हवा चला रहा है, अहमदाबाद में चला नहीं रहा है। तो ये सूर्य, अग्नि, जल, वायु सब परमात्मा के आदेश पर चलते हैं। इनकी सामर्थ्य नहीं है कि उसके आदेश के विपरीत जरा सा भी क्षण भी कोई कदम उठा ले में। इसलिए हर बात को परमात्मा से जोड़ करके यदि हम करते हैं प्रभु तेरी दया, आहुति हम देते हैं, मेरी सामर्थ्य कहाँ है प्रभु, ये इलायची, लौंग, अखरोट, बादाम, किशमिश बनाने की, इन सबको बनाने वाला तू ही है। घृत बनाने की मेरी सामर्थ्य कहाँ है, इस दूध को बनाने वाला तू ही है। इसलिए इदं नमम मेरा कुछ नहीं है प्रभु, तूने ये अधिकार मुझे दे दिया, तेरी कृपा से मुझे ये अधिकार मिला, तेरी दया से मुझे ये अधिकार मिला कि मैं इस योग्य अपने आप को मान सका, बना पाया। और फिर भी इदं नमम कहता है मेरा फिर भी कुछ नहीं प्रभु, बस मैं दे रहा हूं आहुति तेरी दया से, तेरी कृपा से, तेरा उपकार है मुझ पर, मेरा अपना कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है मेरा अपना। जब ये भाव होवे आहुति देते हुए, तब व्यक्ति के मुंह से निकलता है इदं नमम, मेरा कुछ नहीं है।
आर्य वानप्रस्थ आश्रम है, कई कुटियाएं हैं वहां, लगभग साढ़े तीन सौ कुटियाएं हैं। उस पूरे आश्रम के अंदर सिर्फ एक ही कुटिया ऐसी है जिसके बाहर लिखा हुआ है इदन नमम। और इस कुटिया के अंदर जब आप कभी जाएं, आएंगे, मिलवाएंगे आपको, इदन नमम लिखा है तो वो इदन नमम के भावना से ही रहते हैं। जब उनके पास जाते हैं, कोई अतिथि उनके पास में जाए, बिना जलपान के वापस नहीं आएगा, जलपान करके ही आएगा। विद्वान कोई जावे तो दक्षिणा लेकर के ही, बिना दक्षिणा के वो जाने नहीं देते। और कहते हैं अरे हमारा क्या है संसार में। आयु भी लगभग उन तपस्वी की 98 वर्ष हो गई है। कहते हैं हमारे संसार में है ही क्या, इदन नमम की भावना से जो दिया हुआ है प्रभु का है, उसी की अमानत है, उसे दे देते हैं उसी के नाम पे, हमारा कुछ नहीं है। ये इदन नमम। इसलिए अष्टावक्र महाराज कहते हैं, हे राजन, इस यज्ञ के अंदर यज्ञ करने वाला इदन नमम की भावना से सब कुछ परमात्मा का मान कर करके जब यज्ञ की आहुति देता है, सब प्रभु तेरा है, तब ये इदन नमम ही यज्ञ के प्राण बन जाते हैं। इससे यज्ञ जीवित रहता है, जिंदा रहता है, फल की प्राप्ति होती है। और जब इदन नमम ना होवे, लोग कहते हैं साहब यज्ञ किया, यज्ञ करने से मनोकामना तो पूरी नहीं हुई है। मनोकामना पूरी ना होने का एक कारण यही है कि व्यक्ति अहंकार में भर करके यज्ञ करता है, उस यज्ञ के प्राणों को जिंदा न रखते हुए मृत यज्ञ करता है। मैं का सहारा लेकर के मैं कर रहा हूं, मैंने रचाया है, मैं यज्ञ लाया, मैं सामग्री लाया, ये मैं ही इस यज्ञ को मार देता है। उसे जिंदा रखने के लिए, उसके अंदर प्राणों की प्रतिष्ठा करने के लिए ये इदन नमम ही सहारा है। इसलिए यज्ञ करने वाला यजमान श्रद्धा भाव से कहे प्रभु इदन नमम, ये ही यज्ञ के प्राण हैं। तब राजा जनक बोले महाराज तीसरा आपका जो प्रश्न, यज्ञ का सार क्या है? तब अष्टावक्र महाराज कहते हैं जैसे यज्ञ के अंदर आहुति देने के बाद में जो उसमें से सुगंध निकलती है, व्यक्ति की सामर्थ्य नहीं है कि ये सुगंध निकाल देवे, इस अग्नि के संपर्क में आकर के ये घृत सामग्री आदि जो उसमें से सुगंध प्रकट होती है, ये सुगंध ही इस यज्ञ का सार है। बोले ये सुगंध, ये सार है क्या? बोले यही देवताओं का भोजन है।
सूर्य, चंद्रमा, बृहस्पति, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, ये रोटी नहीं खाते हैं, ये मिठाई नहीं खाते हैं, ये ढोकला नहीं खाते हैं, ये दाल पकवान नहीं खाते हैं। इन देवताओं का भोजन ये यज्ञ से सुगंधित से निकला हुआ जो सुगंध है, ये ही इस यज्ञ का सार है, यही इन देवताओं का भोजन है, यही इन देवताओं की पूजा है, इसलिए ये सुगंध ही इस यज्ञ का सार है। बोले महाराज, यज्ञ की सुगंध ही सार है और व्यक्ति का जीवन। अष्टावक्र महाराज चिंतन देते, व्यक्ति के अंदर से भी सुगंध और दुर्गंध निकलती है। बोले सुगंध और दुर्गंध क्या? बोले व्यक्ति पुण्य कर्म करे, शुभ कर्म करे, उत्तम कर्म करे, ये उसकी सुगंध है, दूर दूर तक पहचान होती है। अरे कुबेर नगर आर्य समाज के अंदर फलाने व्यक्ति ऐसे हैं, इतने याज्ञिक हैं, इतने सेवा भाव वाले हैं, इतना अतिथि सत्कार करने वाले हैं, ये यज्ञ की सुगंध है, उस व्यक्ति की सुगंध है। वो यज्ञोवही कर्मों को करता है, सब कामों को यज्ञ मान करके करता है। खाली ये यज्ञ करना ही यज्ञ नहीं है। किसी अभाव वाले की आप सेवा करें, कपड़ा ना हो कपड़ा दे देवें, भोजन ना हो भोजन दे देवें, किसी की सहायता करें, किसी विद्वान की सहायता करें, ये सब कर्म यज्ञ हैं। जिनसे संसार का उपकार होता हो, परोपकार होता हो, ये सारे कार्य यज्ञ हैं। जब कोई व्यक्ति इन कार्यों को करता है तो उसकी सुगंध प्रतिष्ठा परमात्मा अपनी वायु के द्वारा जहां तक चाहे वहां तक बिखेर देता है। एक दुर्गंध भी है। बोले दुर्गंध क्या है? बोले व्यक्ति का खान पीन खराब है, अंडे खाता है, मांस खाता है, शराब पीता है, दुर्व्यवहार करता है, ये उसके अंदर से निकलने वाली दुर्गंध है। दूर तक चर्चा हो जाती है, अरे फलाना व्यक्ति बड़ा दुष्ट है भाई, बच करके रहा करो उससे। व्यक्ति पास से भी नहीं गुजरेगा, दूर से ही नमस्ते कर करके निकल जाएगा। इसलिए अष्टावक्र महाराज कहते, जैसे यज्ञ में से निकलने वाली सुगंध इन देवताओं का भोजन है, ऐसे ही मनुष्यों के अंदर से निकलने वाली सुगंध ही उसके पुण्य कर्मों के धर्म के सिक्के बना करके उसका अगला जन्म निर्धारित कर देती। मनुष्य के पुण्य कर्मों से निकली हुई सुगंध, यज्ञ में से भी सुगंध निकलती, व्यक्ति के कर्मों से भी सुगंध निकलती है। इसलिए अष्टावक्र महाराज कहते इस यज्ञ का सार जो है वो ये सुगंध है। मनुष्यों को भी चाहिए, जैसे यज्ञ में आहुति देने से यज्ञ में से सुगंध उत्पन्न होती है, जब समिधा सूखी हो, सामग्री उत्तम होवे तब ये सुगंध निकलती है। यदि समिधा गीली होवे, सीली होवे, सुगंध नहीं निकलती। इसलिए अक्सर जब हम लोग भी यज्ञ कराते हैं तो विशेष बल इस बात पे देते हैं, समिधा बिल्कुल साफ स्वच्छ होवे, कहीं से खराब ना होवे, सुखी हुई तब सुगंध निकलेगी। ऐसे ही व्यक्ति का जीवन भी यदि गीला होगा, गीला से मतलब बुराइयों से लिप्त होगा, बुराइयों उसमें होंगी, खान पीन गड़बड़ होगा, आचरण व्यवहार गड़बड़ होगा, तो व्यक्ति का जीवन गीला है, सीला है। उसके जीवन में यदि वो कर्म करेगा तो वो कर्म उत्तम नहीं कर पाएगा, खान पीन ही गड़बड़ है। इसलिए व्यक्ति का जीवन भी सूखा हुआ हो, तपा हुआ हो, मेहनत पुरुषार्थ, दुख सुख, खाने लाभ, उन सबको जीवन में परमात्मा का प्रसाद मान करके जब तपा हुआ व्यक्ति का जीवन होता है या पुण्य कर्म ही करता है। इसलिए आदरणीय भद्रपुरुषों, मातृशक्ति अष्टावक्र महाराज कहते, इस यज्ञ की आत्मा स्वा है, इस यज्ञ के प्राण इदं नमम हैं, इस यज्ञ का सार यज्ञ से निकलने वाली जो सुगंध है, आहुति हम देते हैं, ये सुगंध यज्ञ का सार है, ये इदं नमम इस यज्ञ के प्राण हैं और ये स्वाहा इस यज्ञ की आत्मा है। इन भाव से जब हम यज्ञ करते हैं तब यज्ञ में दी हुई आहुतियां मन में लेकर के कोई कामना सिद्ध होती है। कामना सिद्ध न होने का कारण ये है कि हम यज्ञ की आत्मा को नहीं जानते, यज्ञ के प्राण को नहीं जानते, यज्ञ के सार को नहीं जानते। जब इन तीनों चीजों का चिंतन कर करके उस व्यवहार को हृदय पटल पर स्थापित कर करके यज्ञ करेंगे, तब निश्चित रूप से जानिएगा व्यक्ति की मनोकामना पूर्ण होती है। ये यज्ञ ऐसा है जिसके बारे में कहा है कि ये यज्ञ एक कल्प वृक्ष है। जिस भाव से आप कल्पना कर करके अपने कामनाओं की इच्छा प्रकट कर करके आवश्यकताओं को सामने रख करके जब मेहनत पुरुषार्थ कर करके अपनी पुण्य कमाई से आहुतियां देते हैं, मेहनत पुरुषार्थ आपका बनाने वाला परमात्मा है। इस भावना से मेरा कुछ नहीं है प्रभु, तेरा है, बस थोड़ा सा सहारा लगा दे, ये कामना पूरी हो जाए, हो जाती है, कामना पूरी हो जाती है। इसलिए इस यज्ञ को कल्प वृक्ष कहा गया। आइए परमात्मा से प्रार्थना करें, हमारे हृदय को वो इतना पवित्र बना देवे कि हम अभिमान अहंकार छोड़ करके इदन नमम की भावना से इस यज्ञ को करने वाले हों, जिससे हमारे जीवन में हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति हो और हमारा जीवन आनंद में हो, सुखी हो। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी महानुभाव का हृदय से आभार, अभिनंदन। वाणी को विराम। ओम शम। ओम द्यौः शान्ति अंतरिक्षगुं शान्ति पृथिवी शान्तिराप शान्तिरोषधय शान्ति वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवा शान्ति ब्रह्म शान्ति सर्वं शान्ति शान्तिरेव शान्ति शाम शान्तिरेधि। ॐ शान्ति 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 ओम। जो बोले सो अभय। महर्षि दयानंद की, स्वामी विरजानंद की, स्वामी श्रद्धानंद की, पंडित लेखराम की, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की, योगी राज श्री कृष्णचंद महाराज की, देश के शहीदों की, भारत माता की, गौ माता का, आर्य समाज, वेद की ज्योति, ओम का झंडा, बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की वैदिक ध्वनि। ओ वैदिक अभिवादन सभी को सादर।